हर हर महादेव काशी के सभी बहनों भाईयों को मेरा प्रणाम आज काबूल में गुरुद्वारों में हुए आतंकी हमले से मन काफी दुखी है मैं इस हमले में मारे गए सभी लोगों के परिवारों के प्रती सम्वेदना व्यक्त करता हूँ साथियों आज नववर्ष का पहला दीन है चैत्र नवरात्र के पावन पर्वका पहला दीन है आप सभी पूजा अर्चना में व्यस्ता होंगे इसके बीच आपने इस कारकम के लिए समय निकाला मैं आपका बहुत बहुत आभारी हूँ साथियों आप जानते हैं नवरात्री के पहले दीन मा शैल पुत्री की पूजा की जाती है मा शैल पुत्री इसने करुणा और ममता का स्वरूब है उन्हें प्रकूती की देवी भी कहा जाता है आज देश जिस संकट के दौर से गुजर रहा है उसमें हम सभी को मा शैल सुते के आशिरबात की बहुत आवशक्ता है मेरी मा शैल पुत्री से प्रार्थना है कामना है कोरोना महामारी के विरुद्ध जो यूद्ध देश ने छेड़ा है उसमें हिंदुस्तान को 130 करोर देश वास्यों को बिजय प्राप्त हो काशी का सांसद होने के नाते मुझे ऐसे समय आपके बीच होना चाहिए था लेकिन आप यहां दिल्ली में जो गतिवीदियां हो रही है उससे भी परिचीत है यहां की व्यस्तता के बावजूत मेवारानसी के बारे में निरंतर अपने साथियों से अपडेट ले रहा हूँ साथियों याद कीजिए महा भारत का युद्ध महा भारत का युद्ध अठारा दिन में जीता गया था आज कोरोना के खिलाब जो युद्ध पुरा देश लड़ रहा है उसमें 21 दिन लगने वाले हैं हमारा प्रयास हैं इसे 21 दिन में जीत लिया जाए महा भारत के युद्ध के समय भगवान स्रिक्रष्णा महारती थे सार्थी थे आज 130 करोर महारतियों के बलबुते पर हमें कोरोना के खिलाब इस लड़ाई को जीतना है इसमें काशी वाशियों की भी बहुत बड़ी भूमिका है काशी के बारे में कहा गया है मुक्ती जन्म मही जानी ज्ञान खानी अदहानी कर जहां बस संभू भवानी सो काशी सेई कसन अर्थात ये ज्ञान की खान है पाप और संकट का नास करने वाली है संकट की इस गड़ी में काशी सब का मारदर्थन कर सकती है सब के लिए उदाहन प्रस्तुत कर सकती है काशी का अनुभव सास्वत सनातन समयातीत है और इसलिए आज लोगडाउन की परिस्तिति में काशी देश को सिखा सकती है सैयम, समनवय और संबेदन सिल्ता काशी देश को सिखा सकती है सहयोग, शांती, सहन सिल्ता काशी देश को सिखा सकती है साधना, सेवा, समाधान साथियों काशी का तो अर्थी ही है शीव शीव यानि कल्यान शीव की नगरी में महाकाल महदेव की नगरी में संकर से जूजने का सब को मार्ग दिखाने का सामर्त नहीं होगा तो फिर किस में होगा साथियों कोरोना वैस्विक महामारी को देखते हुए देश भर में व्यापक तैयारी की जा रही है लेकिन हम सब के लिए मेरे लिए भी और आप के लिए भी ये ध्यान रखना है कि सोशल डिस्टंसिंग घरों में बंद रहना इस समय एक मातर उपाय है बहतर उपाय है मुझे ऐसास है कि आप सभी के बहुत सारे प्रश्ण होंगे कुछ चिंताएं भी होगी और मेरे लिए कुछ सुजहाव भी होगे तो आईए हम अपने संबात की शुरुवात करते हैं आप अपना सवाल पूछेंगे मैं जुरूर अपनी बात बताने का प्रयास करूँगा हाँ शुरू कीजिए नमस्कार प्रश्ण कांत बाचपई हूँ वाराणडसी में एसन इस्ट्यूट आफ पाशन डिजाइन टेक्नोलोजी का निदेशक हूँ साथ में ब्लॉगर हूँ वाइटर हूँ बगमेंटरी फिल्मेटर हूँ और एक कभी भी और आप ही वर्तमान में आपने जो युद्ध छेड़ा है कुरोना के खिलाफ कि ये बिमारी हम लोग नहीं हो सकती है क्योंकि हमारा ठानकाउन जिस तरीके का है जैसा हमारा परिवेश है और जिस इरीतर रवाज हैं परंपराएं हैं और वाता वराणड़ी गढमी आने वाली है ज्यादा गर्मी हो जाएगी तो वैरस पतन हो जाएगर हम लोग तो नहीं होगा तो इसमें उदासियंता कई बारी हो जाती है चीज़ां को लेकिए इसमें मार्ग दर्शन करें क्रिश्नकान जी मुझे बहुत गर्व होता है जब आप जैसे प्रबुद्ध नागरिकों को अपने व्यक्तिगत कारियों अपने वैशाय के साथ ही लोगों को जागरुक करने के महत्वपों काम को करते हुए देखता हूँ आपका ये सेवा भाव और समाज के प्रतिये संबेधना जरूर परणाम लाएगी जरूर हमें कोरोना के खिलाप इस लड़ाई में विजय दिलाएगी आपने जो बात कही वो सही है कि कई लोगों को इस बारे में कुछ गलत फैमी है देखिए मनुष्य का स्वभाव होता है कि जो कुछ भी सरल हो खुद को जड़ा भाता हो अनुकुल हो उसे बस तुरंट फिकार कर लो कोई बात आपको अपने पसंद की लगती है आपको सूट करती है तो आप उसे तुरंट सच मान लेते हैं ऐसे में कई बार होता ये है कि एहम बाते जो प्रामानिक होती है अधिकृत होती है उस पर कुछ लोगों का ध्यान जाता ही नहीं है हमारे यहां भी कुछ लोगों के साथ यही हो रहा है मेरा ऐसे लोगों से आगर है कि जितनी जल्दी हो सके अपनी गलत फैमी से बाहर निकले सच्चाई को समझे देखिए इस बिमारी में जो बाते सामने आई है उसमें सबसे बड़ी सच्चाई यही है कि बिमारी किसी से भी भेदवाव नहीं करती ये समृत्त देश पर भी कहर बरपाती है और गरीब के घर पर भी कहर बरपाती है यहां तक कि जो व्यायाम करते हैं अपने स्वास का बहुत ज्यान रखते हैं ये वाइरस उनको भी अपनी ले लेता है इसलिए कौन क्या है कहा है क्या काम करता है क्या नहीं करता इसका कोई महत्व नहीं है इन सब में दिमाग लगाने के बजाए बिमारी कितनी भयानक है इस पर ही ध्यान के दिनित करना चाहिए ये समझना चाहिए आपकी बाद भी सही है कि कुछ लोग ऐसे हैं जो अपने कानों से सुनते हैं अपनी आँखों से देखते हैं और अपनी बुद्धिज़ा समझते भी है लेकिन अभल नहीं करते हैं उनको कोई इन खत्रों का पता ही नहीं होता है बेफिक्र ही होते हैं क्या सावधानी बरतनी हैं उन्हें ये भी पता नहीं है लेकिन वे उसल में उसे कभी अमन में लेना ही नहीं चाहते हैं टीवी पर आपने कितनी बार देखा होगा सिग्रेड पीने से कैंसर होता है गुटका खाने से कैंसर होता है कई बार ऐसा होता है कि लोग सिगरेट पीते पीते ही इस तरह के एवरटाज्मेंट देखते रहते लेकिन इसका उनके मत पर कोई प्रभावी नहीं पड़ता है यही जो बात है जो मैं कह रहा हूँ कि लोग कई बार जानते बुझते हुए भी सावधानी नहीं बरते हैं लेकिन हाँ नागरी के रुप में हमें अपने करतव्य करते रहना चाहिए हमें सोशल डिस्टंसिंग पर ध्यान देना चाहिए हमें घर में रहना चाहिए और आपस में दूरी बनाए रखना चाहिए कोरोना जैसी महामारी से दूर रहने का अभी यही एक मात्र उपाए है अगर व्यक्ति संयम से रहे और निर्देशों का पालन करे तो वो उसके इस वाइरस की चपेट में आने के संभावना कम हो जाती है आप ये भी ध्यान रखिये कि कोरोना से संक्रमीत ये बहुत महत्वपुन बात है कोरोना से संक्रमीत दुनिया में एक लाख से अधिक लोग ठिग्मी हो चुके हैं और भारत में भी दरजनों लोग कोरोना के सिकंजे से बाहर निकले हैं कल तो एक खबर में देख रहा था कि इतली में 90 वर्ष में से भी जादा आयू की माता जी भी स्वस्त हुई है वैसे मैं आपको ये भी जानकारी देना चाहता हूँ कि कोरोना से जूड़ी सही और सटिक जानकारी के लिए सरकार ने वाटसप के साथ मिलकर एक हिल्प डेश भी बनाई है अगर आपके पास वाटसप की सुविदा है तो मैं एक नंबर लिखवाता हूँ लिख लीजिए ये नंबर हर एक को काम आएगा अगर आप वाटसप पर है तो इसका उप्योग कीजिए नंबर मैं लिखवाता हूँ 90131 फिर से बोल रहा हूँ 9013151515 पर आप वाटसप करके इस सेवा से जूर सकते हैं अगर आप उस वाटसप पर नमस्ते लिखेंगे तो तुरंट आपको उचित जवाब आना शुरू हो जाएगा तो आप जुरूर जो भी लोग मुझे सुन रहे हैं हमारे काशी के भाईब हैं और हिंदुस्तान के और लोग भी अगर सुनते हैं तो जुरूर इस वाटसप पर आप नमस्ते लिखेंगे अंग्रेजी में या हिंदी में तो आपको तुरंट वो आपको रिस्पॉंड करेंगे आईए क्रिश्रकान जी का मैं धन्यवाद करते हुए आगे चलता हूँ आपा इस का मत्री जी में शीर देजन करता हुए आपकान के लिए करते हुए और शोशल दिस्ट्रेंसिंग का पारण तो सभी तरह हैं आपके इसे कुछ आशेका है करी पादा हो रही है उसे मीडिया से पता चला होने की देश के कुछ जगहों में डॉक्टर्स अस्तपाव करने वाले करवचारी पेड़ां के साथ करोना के शक्त के साथ दोभ़वार किया जाता है यह सब बाते पता सल्वे पर बहुत किया तरह है इस आख आपकी पीड़ा सही है मेरी भी यही पीड़ा है कल मैंने नर्सिस के साथ डॉक्टर के साथ लेप टेक्नेशन के साथ इन विश्णव पर विस्तार से बात की है इस देश के सामान्य मानवी का मन अगर हम आम तोपर देखे मैं एक सामान्य जीवन की बात करता हूँ तो सही समय पर सही काम करने और जरूरी कदम उठाने में हमारे देश के लोग बहुत विश्वास रखते हैं आपने देखा होगा कि 22 मार्च को किस तरह पूरे देश ने जनता कर्फ्यू में बढ़ चरकर के अपनी भागीदारी निभाई और दुनिया को चम्पित कर दिया है और फिर शाम के ठिक 5 बजे 5 मिनिट के लिए कैसे देश भर के लोग अभिवादन के लिए सामने आए साथ ही अलग-अलग जगवों से एक साथ एक मन होकर कोरोना के खिलाब हमारी जो नर्सिस लड़ रही है डॉक्टर लड रहे हैं लेब टेक्जिशन लड़ रहे हैं पैरा मेडिकल स्टाप लड़ रहे हैं उन सब की प्रती दन्यवाद का एक अभुत्पर्व द्रश्य प्रस्तुत किया यह पुरे देश ने किया है यह सम्मान का एक प्रगट रूप था लेकिन बहुत कम लोग इस बात को समझ पाते हैं कि इस छोटे से कारकम के द्वारा और भी कुछ हुआ है इसके अंतर नहीं एक अप्रगट बाद भी थी और आप तो महिनी जी समाज सेवा में लुगी हुई है तो इस बात को भली बाती समझ सकती है समाज के मन में इन सब के लिए आदर सम्मान का भाव होता ही है डॉक्टर जिन्दगी बचाते हैं और हम उनका रण कभी नहीं उतार सकते हैं जिन लोगों ने बुहान में रेस्क्यू अपरेशन किया मैंने उनको पत्र लिखा था मेरे लिए वो पल बहुत भावक था वो सिरफ लिखने के लिए लिखा गया पत्र नहीं था अभी इटली से लोगों को लाने वाले एर इंडिया के क्रू जिन में सभी महलाएं थी मैंने उनकी तस्वीर को भी सोशल मीडिया पर साजा किया था शायद आप लोगों ने देखा भी हो हाँ कुछ थानों से ऐसी घटनाओं की जानकारी भी मिली है जिसमें रुदय को गहरी चोट पहुंचते बहुत दर्द होता है पीड़ा होती है मेरी सभी नागरिकों से अपील है कि अगर ऐसी कोई गतिविदी कहीं दिखाई दे रही है इस सेवा मेरत इस महामारी से हम लोगों को बचाने के लिए जो काम में लगे है डॉक्टर हैं नर्स हैं मेडिकल के लोग हैं सफाई के लोग हैं अगर उनके साथ बुरा वरताव होता है तो आप भी अगर वहां उस इजाके के लोगों को जानते हैं उनको चितामली दीजिए उनको समझाईए ये गलत कर रहे हैं ऐसा नहीं कर सकते हैं और जो भी सेवा कर रहे हैं उनके हमने मदद करनी चाहिए और बताना चाहिए कि ऐसा नहीं होना चाहिए और मैं आपको बता दू जब मुझे कल सब डॉक्टरों से बात कर रहा था मुझे पता चला गटनाए भले छुट-पुट कहीं कहीं होगी लेकिन मेरे लिए गंबीर है और इसलिए मैंने तत्काल गरह विभाग को राज्यों के सभी डीजीपी को सकती से काम करने के लिए कहा ह कि डॉक्टरों के साथ नर्सों के साथ सेवा करने वालों के साथ अगर इस परकार का कुछ भी करेंगे तो उनको बहुत महंगा पड़ेगा और सरकार सक्त कदम उठाएगी संकट की इस घड़ी में मैं देश वासियोंसे ध्यान दोरना चाहूँ क्या आकर्षिस करना चाहूँ संकट की इस घड़ी में अस्पतालों में इस समय सफेद कपरों में दिख रहे डॉक्टर नर्स इścieवर का ही रूप है आज यही हमें मृत्यु से बचा रहे हैं अपने जीवन को खत्रों में डाल करके यह लोग हमारा जीवन बचा रहे हैं साथियों हमारे समाज में यह सवस्कार दीनों दीन प्रबल होता रहे यह हम सब का दाईत्व है कि जो देश की सेवा करते हैं जो देश के लिए खुद को खपाते हैं उनका सारवजनिक सम्मान हर पल होते रहना चाहिए आपने देखा होगा कि बीते कुछ वर्षों में एक परमपरा हमारे सामने आती हैं देखने को मिलती हैं एरपोर्पर जब फोच के जवान जाते हैं तो उनके सम्मान में लोग खड़े हो जाते हैं तालिया भी बढ़ जाते हैं ये आभार प्रकड करने का तरीका हमारे समस्कारों में दिनों दिन बढ़ता ही जाना चाहिए महिनी जी आप तो बहुत सेवा के कारे में लगी हुई हैं इन दिनों जुरूर कुछ न कुछ आप भी करती होगी मैं फिर एक बार आपका आभार वेक्तर करता हूँ आईए काशी के कोई और महानुभाव से भी मोका मिलेगा मुझे बात करने का हाँ बताईए मैं अखिलेश खेमका, मैं कपड़े का कारुबारी हूँ और मैं अपने बैपार के साथ सब को समा सेवा का भी जरत्मनों के सेवा करता रहता हूँ मेरा ये मन में कोश्चन था कि आज की दिन जो लॉग्बॉन हो गया है इस वज़े से बहुत से हमारे साथ ही लोग अपनी जड़ा पे अटक गए है तथा जो हमारे गरीव वर के लोग हैं जो प्रतिदिन मैनत करके कमाते हैं बजदूर डेली बेसिस के स्टाफ ये लोग के सामने एक मुस्किल आईवी है और अगर हमारे बनारस सहीत हमारे वारांची से पूरे देश के जो इस गरीव वर के लोग हैं इन लोग पे रहे विशेश ज़ान देने की जरुवत है तो मैं आपसे एक की निवेदन करता हूँ कि हम लोग को मात दर्शन दे हम लोग राष्ट के युवा और हम लोग जो समाज के लोग हैं किस रूप में हम इन लोग की मदद कर सकते हैं काश्य में बात होती हो और कपड़े वाले से बात नव हो तो बात अधूर नहीं रह जाती है और अखिलेश जी मुझे खुशी है का आप व्यापारी है लेकिन आपने सवाल गरीबों का पूछा मैं बहुत आबारी हूँ आपका कोरोना को पराजित करने के लिए एक रणनिती के तहत एक्सपर्ट से मिले दिशान निर्दोसों के मताबिक ही ये कहा जा रहा है कि हर व्यक्ति दूसरे से कम से कम एक डेड़ मिटर की दुरी पर रहे ये कोरोना के खिलाप इस बड़ी लड़ाई की सञ्यनिती है मैं इसको सञ्यनिती कहता साथियों हम इस बात पर विश्वास करने वाले लोग है जो मानते है कि मनुश्य इस्वर का ही आउश्य है व्यक्ति मात्र में इस्वर का वास है यही हमारे संस्कार है यही हमारी संस्कृति है कोरोना वायरस न हमारी संस्कृति को मिटा सकता है और नहीं हमारे संस्कार मिटा सकता है और इसलिए संकट के समय हमारी संवेदनाए और जागरत हो जाती है कोरोना के जबाब देने का दूसरा एक काकतवर तरीका है और वो तरीका है करूना कोरोनो का जबाब करूना से हम गरीबों के प्रति जरुरत मंदों के प्रति करूना दिखा कर भी कोरोना को पराजित करने का एक कदम ये भी कर ले सकते हैं हमारे समाज में हमारी परंपरा में दूसरों की मदद के एक सम्रुद परिपाटी रही है हमारी यहां तो कहा जाता है साई इतना दीजिए जामे कुटुम समाए मैं भी बूखा ना रहूं साधु न बूखा जाए अभी नवरात्र शुरू हुआ है अगर हम अगले 21 दिन तक और मैं मेरे सभी मेरे काशी के भाईयों मैंनों को कहना चाहूंगा कि जिनके पास ये करने की शक्ती है देश में भी जिसके पास ये शक्ती है दो उनको ये ही कहूँगा ये नवरात्री का जब पारंब हुआ है तब अगले 21 दिन तक प्रती दिन प्रती दिन नव गरीब परिवारों की मदद करने का प्रण ले 21 दिन तक नव परिवारों को आप समा ले मैं मानता हूँ अगर इतना भी हम कर ले तो मा की इससे बड़ी आराधना क्या हो सकती है ये सच्चा और पक्का नवरात्र हो जाएगा इसके अलावा आपके आसपात जो पशू है उनकी भी चिंता करनी है लोकडाउन की वज़र से अनेक पशूओं के सामने जानवरों के सामने भी भोजन का संकट आ गया है मेरी लोगों से प्रार्थना है कि अपने आसपात के पशूओं का भी ध्यान रखे अखिलेज जी अगर मैं कहूँ कि सब कुछ ठीक है सब कुछ सही है तो मैं मानता हूँ कि मैं खुद को भी दोखा देने वाली बात कर रहा हूँ इस समय केंद्र सरकार हो या राज सरकारे जितना जादा हो सके जितना अच्छा हो सके इसके लिए ब्रसक प्रयास कर रही है मुझे राज सरकारों पर पूरा भरोसा है कि वो अपने राज के परतेग नागरिक की चिंताओं को समझते हुए पूरी समवेदन सिल्टा के साथ उनकी देखभाल करेगी लेकिन साथ क्यों हम ये भी जानते है कि सामान्य परिस्तिति में जहने कोई तकलीब नहीं है कोई आपता नहीं है मुसीबत नहीं है सामान्य परिस्तिति में कभी बीजली चली जाती है कभी पानी आना बंध हो जाता है कभी में मदद के लिए आने वाले हमारे जो कर्मचारी है वो अचारग लंबी छुटी ले लेते हैं तमाम तरह की दिक्कते बिना बताएं बिना किसी पूर्व सुचना के हमारे जिवन में आती रहती है यह हम सब हिंदुस्तानियों का अनुभव है ऐसे मैं और वो तो है संकट के समझ नहीं कहता हूँ सामान निस्तिति में भी आती है ऐसे मैं जब देश के सामने इतना बड़ा संकट हो पूरे विश्व के सामने इतनी बड़ी चुनोती हो तब मुश्किले नहीं आएगी सब कुछ अच्छे से होगा यह कहना अपने साथ दोखा करने जैसा होगा मैं मानता हूँ कि यह सवाल बहुत महत्पुन है कि व्यवता ठीक है या नहीं सब कुछ सही से हो रहा है या नहीं हो रहा लेकिन जड़ा पलभर सोचिए इससे भी ज़्यादा महत्पुन सवाल यह है कि कोरोना जैसे संकट में हमें तकलीपें सहकर भी विजई होना है या नहीं होना है जो तकलीपे आज हम उठा रहे हैं जो मुश्किल आज हो रही है उसकी उम्र फिलहाल 21 दिनी है लेकिन अगर कोरोना का संकट समाथ तो नहीं हुआ इसका फैलना नहीं रुका तो फिर ये संकट ये तकलीपें कितना ज़्यादा नुक्सान हो सकता है इसका अंदाजा भी नहीं लगाया जा सकता है एक से कथिन समय में प्रशासन के द्वारा नागरीकों के द्वारा सिबिल सुसाइटी के द्वारा सामाजिक संगटन स्यंस्कृतिक संगटन धानमिक संगटन सब को जो भी कारिय कर रहे हैं सराजने कारिय करिये जा रहे हैं उसे जादा से ज़्यादा प्रोसाइद किये जाने की आवश्चता है आप सोचिए अस्पतालों में लोग 18-18 घंटे काम कर रहे हैं कई जगह अस्पतालों में हेल्ड सेक्टर से जुड़े लोगों को दो या तीन घंटे से जादा सोने को नहीं मिल रहा है कितने ही सिविल सोसाइटी के लोग हैं जो गरीबों की मदद के लिए दिन रात एक किये हुई है इस कठीन परिस्थिती में ऐसे लोगों को हमें नमन करना चाहिए हाँ हो सकता है कुछ जगों पर कम्या हो किसी ने लापरवाई की हो लेकिन ऐसी घटनाओं को खोच-खोच करके उनी पर ध्यान केंदित करके उनी को आधार मना कर उसी को प्रचारीत करना उस सेक्टर को बदनाम करना उनको हतास कर देना ये ऐसे समय में कभी लाब नहीं करता है मैं तो आगरे करूंगा हम समझे निराशा फैलाने के लिए हजारों कारण हो सकते हैं मैं नहीं कहता हूं सब गलत होते हैं हजारों कारण हो सकते हैं लेकिन जीवन तो आसा और विश्वास से ही चलता है नागरिक के नाते, कानून और प्रशासन को जितना जादा सहयोग करेंगे उतने ही बहतर नतीजे निकलेंगे हम सभी का प्रयास होना चाहिए कि प्रशासन पर कम से कम दबाव डाले प्रशासन का सहयोग करें ये अस्पताल में काम करने वाले, ये पुलीस कर्मी, ये सरकारी दब्तरों में अभी जो लोग काम कर रहे हैं, जो हमारे मीडिया कर्मी है ये कोई बाहर के लोग है क्या? बाहर से आये हैं क्या? ये हमारे ही लोग है जी इतना बड़ा बोज उन पर आया है तो बोज कुछ थोड़ा हम भी उठाए हमें उनका होसला बढ़ाना चाहिए जो इस कठीन परिस्तिते में काम कर रहे हैं अखिलेश जी व्यापार जगत में रहते हुए गरीबों की चिंता करने का आपकी भावना और देश ऐसे अखिलेशों से भड़ा हुआ है जी देश में अखिलेशों की कमी नहीं है आईए हम मिल करके गरीबों का भी भड़ा करें जिम्मा उठाएं और इस लड़ाई को जीतें आईए और भी कोई सवाल होंगे शायद अखिलेश जी नमस्ते आपे नमस्ते जी आपका आवाद नहीं सुनाई दे रही है आपकी आवाद नहीं सुनाई दे रही है आपकी आवाद नहीं सुनाई दे रही है प्रदार्बंत्री जी हमारे आम तोर पे ये लोगों की आदत है कि वो खुद से डाक्टरी करने लगते उन्होंने कहीं से पढ़ लिया, कहीं से सुन लिया, खुद से इलाज करने लग जाते हैं जो एक बहुत भी खतरनाक स्थिती की तरफ हमें ले जाती है ये मैं एक माइक्टर बाजिस होने के नाते कह सकता हूँ करोना के इस बिमारी में ये इस्थिती और भयावा हो जाती है क्योंकि हम जानते हैं कि न तो अभी वैक्सीन डवलप हो पाया है नहीं कोई स्पेस्पिक दवा डवलप हो पाई है फिर भी तरह तरह की भांतियां समाज में फैली होई क्या हम समाज कोई इस दिशा में और जागरूप करने की कोशिस नहीं करनी चाहिए हमें प्रफिसर साब आप तो स्वया मिर्ष्ख शेत्र के विश्य सग्या है और इसलिए आप सच क्या है जूड क्या है बहुत बली भाती परख सकते हैं इन विश्यों में हमसे ज़्यादा ज्यान आपके पास है और उसके बाद भी आपको चिंता होना बहुत जायज है हमारे यहां डॉक्टरों को पूछे बिना ही सर्दी जुकां बुखार की दवाएं लेने की आदत है रेल के डिबे में अगर हम ट्राविल करते हो और अगर एक बच्चा रोने लग जाएं और लंबे समय तक रोता राय बन न करें तो रेल के सभी डिबों से लोग आ आ करके सला देंगी ये दे दो, वो खिला दो, वो पिला दो यह हमने रेल के डेभु में देखा होगा मुझे लगता है कि हमने इन आदतों से बचना है कोरोना के संक्रमन का इलाज अपने स्तर पर बिल्कुल नहीं करना है घर में रहना है और जो करना है सिरफ और सिरफ दॉक्टरों की सला से ही करना है टेलीफोन पर अपने डॉक्टर से बात कीजिए, उनको पूछिए, अपनी तकलिप बताईए, क्योंकि करीब करीब सभी परिवारों में किसे ने किसी डॉक्टर का परिचे होता है हमें ध्यान रखना है कि अभी तक कोरोना के खिलाब कोई भी दवाई, कोई भी व्यक्षिन पूरी दुनिया में नहीं बनी है इस पर हमारे देश में भी और दिसरे देशों में भी हमारे जितने साइन्टिस्ट हैं, वैज्यानिक हैं, अनुसांधान करने वाले लोग हैं, वो तेजी से काम कर रहे हैं, काम चल रहा है और इसलिए मैं कहूंगा, देशवासियों अगर आपको कोई भी किसी प्रकार की दवाई का सुझाव दें, क्रिपां करके, अपने डॉक्टर से पहले बात कीजिए सिर्फ डॉक्टरों से सलान लेने के बाद ही आप दवाईयां ले आपने खबरों में भी देखा होगा, कि दुनिया के कुछ देशों में, अपनी मर्जी से दवाईये लेने के कारण, कैसे जीवन संकट में पड़ रहे हैं हम सभी को हर तरह के अंद्विस्वात से, अफ़ाओं से बचना है डॉक्टर गोपाल जी, मैं आपको आभारी हूँ, क्योंकि आप तो विज्ञान के साथ जुड़े हुए हैं और गंगा की चिंता कर रहे हैं और ये जो समाज जीवन में चल रहा है, इसकी आपको काफी चिंता हो रही है लेकिन मुझे विश्वात है कि हमें लोगों को समझाना होगा आईये, गोपाल जी का धन्यवाद करते हूँ, अगला एक सवाल कौन है जी? नमस्कार, प्रदान में जी मेरा नाम अंकेता खत्री है और मैं एक ग्रहनी होने के साथ साथ विभिन रचनात्मक कारियों में भी सक्रिये हूँ इस समय आपकी पेड़ना से शोशल मीडिया पर कुछ क्रियेटिव करो ना के हाश्टाग के साथ एक अभियान का आरम किया है मैंने जिसमें काशी के विभिन रचनाकारों कलाकारों को आभान कर रही हूँ अजा आपने भी मेरी करा पोस्टर दिखा दिया सब आपकी पेड़ना से वानिनी प्रदान मंत्री जी और आपकी ही पेड़ना से ये सभ्यान का आरम किया है और इसमें काशी चुकि हमेशा से रचनात्मक था आप सेम इतने रचनात्मक हैं सकरात्मक हैं इसी नकरात्मक परिस्तिती में भी मैंने कहीं सुना था कि जो रचता है वो ही बचता है तो काशी के समस्थ रचनाकारों को रावान करी जो रचता है वो बचता है तो ये मैंने कहीं सुना था, आपकी पेड़ना से इस अभियान का आरंध किया है इसके अंतरगत काशी के विभिन रचनाकारों को, लेखकों को, कवियों को, चितरकारों को आमन्तृत कर रही हूं और प्रयास रहेगा कि ये जो 21 दिवस का जो काल है, उसमें उसका संकलन हो, उसका प्रकाशन हो और आपको हम सब काशी की ओर से समर्पित कर सके किन्तु एक ग्रहनी के रूप में मेरी अक सवाल है और एक चिंता है जिसे आप से सांजा करना चाहती हूं लॉक्डाउन की इस अवधी में सारे बच्चे घर पर हैं और बच्चों को समालना एक बड़ा दूरहू कारे एक चुनोती पूर्ण कारे हो रहा है हम सब के लिए ऐसे में कुछ बच्चे ऐसे भी हैं जो जिनके एक्जाम प्रभावित हुए है मेरा खुद का बेटा बारवी का बोट्स दे रहा था और एक प्रेपर उसका थगित हो गया है तो घरवालों को थड़ी सी चिंता बनी हुई है प्रदान मंत्री जी ऐसे में क्या किया जाए अंकियजा जी पहली बात तो आप रचनात्मक काम, क्रियेटिव एक्टिविटी इसको बढ़ दे रही है और इसका जीवन में एक अलग उर्जा उसके गान रहती है लेकिन आपने कहा कि सब रचनाकारों का आप इकटी कर रही है मेरी विन्यंती है किसी को इखटा मत करो सोशल डिस्टनसिंग, सोशल डिस्टनसिंग यह सबसे पहली बात है हाँ, आप ओनलाइन सबसे अपनी कलाक, उसका मागी आप संकलन कीजिए और कलपना अच्छी है, जो इस भाव के लोग हैं, उनकी रचनाएं, उनकी चीजें, जुरोर देश को काम आएगी और यह सही है, कि आपता बहुत बड़ी है लेकिन आपता को आउसर में बदलना ही मानव जीवन की विशेस्ता है इन दिनों सोशल मीडिया में आप लोकडाउन का एक और प्रभाव देखने को मिल रहा है बहुत से लोग पीटर पर, फेस्बुक पर, इस्टागाम पर विश्तार से बता रहे हैं कि कैसे वो अपने बच्चों के साथ जादा समय बिता रहे हैं यह सही है कि पहले संयुक्त परिवार होता था तो बच्चों को समालने का काम दादा दाजी कर लेते थे आज जड़ा छोटे परिवार हो गए तो मुश्किल वाभाविक है लेकिन आपने देखा होगा टीबी में, इलेक्रानिक मीडिया में, रेडियो पर इसे लेकर कई नए-नए शो बन रहे हैं हमारे देश के मीडिया में भी क्रियेटिविटी है उन्होंने लोगों को एंगेज रखने के लिए, लोगों को घरों में है तो क्या करना चाहिए, बड़ा अच्छे तंग्जे, इतने कम समयमनों किया है और एक लोगडाउन के में नई-नई बाते वो दिखा रहे हैं, सिखा रहे हैं इस सब के बीच मेरे मन को कुछ और बातों ने भी बहुत प्रभावित किया है मैं देख रहा हूँ कि मानव जाती कैसे इस वैस्विक संकट से जीतने के लिए एक साथ आ गई है और इसमें भी सबसे बड़ी भूमी का निभा रही है हमारी बाल सेना, बालकों की सेना मैंने ऐसे वीडियो देखे जिसमें चार-चार-पांचना साल के बच्चे माता-पिता को समझा रहे हैं कि कैसे हाथ दोना है, बाहर नहीं निकलना है, ऐसा नहीं करना है, वैसा नहीं करना है बालक समझा रहे हैं, छोटे-छोटे बालक बाली का हैं, इस संकट पर अपनी प्रतिकाय दे रही है मैं ऐसे वीडियो, सोचल मीडिया, मैं काफी बीजी रहता हूं, कभी मिजी अच्छा लगता है कोई कि सामाने जन से जुड़ता हूं, तो इन दिनों मैंने देखा, कई परिवारों ने अपनी इस प्रकार की चीजी अपने बच्चों की सोचल मीडिया में रखी है और घर में बच्चों की वीडियो बना-बना करके वो, अब तो मुबाइल फोन पर बन जाती है मेरे बेनक जो देखी है, मैं कोशिस करूँगा, अगर डिलीट न हो गई हो, तो मैं इसको इखटा करके जुरूर आज शेर करूँगा आपने अच्छा एडिया दिया है, एक दो दिन में जुरूर मैं कर दूँगा, अगर आज मुखा मिला तो आज कर दूँगा और आप सब देखिए, जूर देखिए, ये बहुत बड़ी बच्चों ने कैसी कमाल कर दिये, पता चलेगा आपको याद होगा, जब मैंने स्वच्चता की बात दी थी, स्वच्च भारत अभ्यान शुरू किया था, तो आपने हर घर में देखा होगा बच्चों ने एक तरह से इस अभ्यान की कमाल संबाल दी थी, आज के बच्चों की, आज की विवापिदी की ये शक्ती, मुझे तो बहुत प्रभावित करती है मैं उनकी टालेंट, उनका सोचने का तरीका मझे बड़ा आनंद आता है, हाँ, कुछ माता पिता को ये चिंता सता रही होगी, कि इतने लंबे समय तक घर में रहने पर कहीं बच्चे ही उन्हें बिठा कर पढ़ाई करवाना शुरू न करते हैं, उनको ये ही डर लग रहा है वैसे और मुझे पक्का विश्वास है, इस भच्चे अपने बाबाब को कुछ कुछ पढ़ा के रहेंगे, 21 दिश में बहुत कुछ सिखा देगी है, वैसे साथियों मैं नमो एपर आप सब के सुझाव और फिडबेक भी निरंतर पढ़ रहा हूँ स्री ओमप्रकास ठाकोर जी, मुकेश्दाज जी, प्रभांसु जी, अमित पांडे जी, कविता जी, देश के अलग-अलग हिस्सों में, अलग-अलग लोगों ने अपने अपने तरीके से ये सुझाव दिये हैं कि लोकडाउन को सक्ति के साथ और लंबे समय के लिए को ने भी फेस्बूक, टीटर, इंस्टागाम और यूटूब पर इस महामारी से निपटने के लिए यही सला दी है, अपील की है, जब हमारे देश वासियों में खुद से ही ये संकल्प, ये समधारी हो, इस चुनोती से जूजने की ये द्रड इच्छा सकती हो, तो मुझे पुरा भरोसा है कि देश इस महामरी को जरूर जरूर हराएगा, अंत मैं फिर आप से कहूँगा कि आप सब मेरे काशिवासी, मैं थोड़ा नहीं आ पाया हूँ, आपके बीच में मुझे ख्षमा करें, लेकिन आप खुद को सुरक्षिद रखें, देश को भी सुरक्षित रखें, एक बड़ी लड़ाई है, जिसमें बनारस के लोगों को भी अपना पूरा योगदान देना है, पूरे देश को मार्ग दिखाना है, सभी काशिवास्यों को आज फिर एक बार दिल्ली से मैं पढ़ाम करता हूँ, और मैंजे विश्वास है, कि आपने हमेशा काशी को समाला है, आगे भी आप काशी को समालेंगे, यह मुझे पूरा विश्वास है, आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद.